नमस्कार, इस विशेष समाचार बुलेटिन में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं असीम मिश्रा और मेरे साथ हैं मेरी सहयोगी बीना सिंह। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राजस्थान और telangana को देंगे विकास की सौगात। पीएम आज telangana में 6100 करोड़ रुपए से ज्यादा की बुनियादी ढांचा परियोजनाओं की रखेंगे आधारशिला। प्रधानमंत्री आज बीकानेर में 24,300 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का करेंगे लोकार्पण और शिलान्यास। बीकानेर के पास नौरंग देसर में एक जनसभा को भी करेंगे संबोधित। पश्चिम बंगाल में तिहत्तर हजार से अधिक सीटों पर त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए मतदान हुआ शुरू। हिंसा की आशंका को देखते हुए केंद्रीय बलों की की गई तैनाती। 11 जुलाई को आएंगे नतीजे। अहमदाबाद में चल रहे अर्बन 20 मेयर शिखर सम्मेलन का आज अंतिम दिन। दुनिया भर के सत्तावन शहरों के प्रतिनिधि सम्मेलन में शामिल। भविष्य के लिए वैश्विक शहरी ढांचा तैयार करने पर मंथन। विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी क्रोएशिया और उत्तरी मैसेडोनिया की चार दिवसीय यात्रा पर। आज क्रोएशियाई विदेश और यूरोपीय मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित प्रतिष्ठित डेब्रोवनिक फोरम में लेंगे हिस्सा। और कनाडा ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारतीय बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु और लक्ष्य सेन की जीत का सिलसिला जारी। दोनों खिलाड़ी आज खेलेंगे अपना अपना सेमीफाइनल मुकाबला। और अब सभी खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज telangana और राजस्थान के दौरे पर रहेंगे और दोनों राज्यों को तीस हजार करोड़ से ज्यादा की परियोजनाओं का तोहफा देंगे। telangana में प्रधानमंत्री आज लगभग 6100 करोड़ रुपए की कई अहम विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे, जिसमें 5550 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित की जाने वाली 176 किलोमीटर लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाएं शामिल हैं। PM Modi रेलवे विनिर्माण इकाई काजीपेट की आधारशिला भी रखेंगे। 500 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से विकसित की जाने वाली इस आधुनिक विनिर्माण इकाई से वैगन निर्माण क्षमता में वृद्धि होगी।
प्रधानमंत्री आज अपनी राजस्थान यात्रा के दौरान बीकानेर में 24,300 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। इसमें छह लेन वाले अमृतसर जामनगर ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे खंड का लोकार्पण भी शामिल है। राजस्थान में इसकी लंबाई 500 किलोमीटर की है। इसके साथ ही पीएम 10,950 करोड़ रुपए की लागत से बनकर तैयार एक हरित ऊर्जा गलियारे का भी लोकार्पण करेंगे। ये लगभग 6 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा को एकीकृत करेगा। इसके अलावा बीकानेर में 30 बिस्तरों वाले एक ईएसआईसी अस्पताल का भी लोकार्पण होगा। प्रधानमंत्री बीकानेर रेलवे स्टेशन की पुनर्विकास परियोजना की आधारशिला भी रखेंगे। ये लगभग साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया जाएगा। इसके साथ ही 43 किलोमीटर लंबी चूरू रतनगढ़ रेलगढ़ के दोहरीकरण की भी आधारशिला रखी जाएगी। ब्रिटेन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार सर टिम बैरो भारत दौरे पर हैं। उन्होंने शुक्रवार को एनएसए अजीत डोभाल से मुलाकात की। दोनों देशों के एनएसए ने, यानी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों ने, ब्रिटेन में भारतीय उच्चायोग और भारतीय राजनयिकों की सुरक्षा के मुद्दे पर चर्चा की। इस दौरान सर टिम बैरो ने ब्रिटेन में उच्चायोग और भारतीय राजनयिकों की पर्याप्त सुरक्षा का आश्वासन दिया। पश्चिम बंगाल में तिहत्तर हजार से अधिक सीटों पर त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के लिए मतदान शुरू हो गया है। काफी संख्या में लोग मतदान केंद्रों पर अपने मतदान का प्रयोग करने के लिए पहुंचने लगे हैं। आज राज्य की 928 जिला परिषद, 9730 पंचायत समिति और तिरसठ हजार दो सौ उनतीस ग्राम पंचायतों की सीटों के लिए करीब पांच दशमलव छह सात करोड़ मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। शाम पांच बजे तक वोट डाले जाएंगे। वहीं पंचायत चुनाव के नतीजे 11 जुलाई को आएंगे। चुनाव के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजामात किए गए हैं। कलकत्ता हाईकोर्ट के आदेश के मुताबिक इस बार केंद्रीय बलों की भी तैनाती की गई है। अहमदाबाद और गांधीनगर में जारी अर्बन 20 महापौर शिखर सम्मेलन का आज दूसरा और अंतिम दिन है। दो दिनों के इस शिखर सम्मेलन में दुनिया भर के सत्तावन और भारत के 35 शहरों के प्रतिनिधि और प्रतिभागी हिस्सा ले रहे हैं। इनमें 45 महापौर और उप महापौर भी शामिल हैं। सम्मेलन में भविष्य के लिए वैश्विक शहरी ढांचा तैयार करने पर मंथन हो रहा है। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल और आवास और शहरी कार्य राज्य मंत्री कौशल किशोर ने कल इस सम्मेलन का उद्घाटन किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने शहरीकरण और जलवायु की बढ़ती चुनौतियों से निपटने के लिए टिकाऊ और जलवायु के अनुकूल शहरों के निर्माण की आवश्यकता को उजागर किया।
विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी देर रात चार दिवसीय क्रोएशिया और उत्तर मैसेडोनिया की आधिकारिक यात्रा पर रवाना हो गई। क्रोएशिया में राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी आज क्रोएशियाई विदेश और यूरोपीय मामलों के मंत्रालय द्वारा आयोजित प्रतिष्ठित डेब्रोवनिक फोरम में हिस्सा लेंगी। फोरम का 2023 संस्करण वैश्विक भू राजनीति और भू अर्थशास्त्र की गतिशीलता और जरूरतों पर केंद्रित होगा। राज्य मंत्री 10 और 11 जुलाई को उत्तर मैसेडोनिया का दौरा करेंगी, जहां वो विदेश मंत्रालय और संस्कृति मंत्रालय में अपने समकक्षों से मुलाकात सहित द्विपक्षीय संबंधों पर व्यापक चर्चा करेंगी। वो विधानसभा अध्यक्ष से मुलाकात करेंगी और स्कॉप्जे में भारतीय प्रवासियों के साथ बातचीत करेंगी। वो मदर टेरेसा के मेमोरियल हाउस का भी दौरा करेंगी। भारत के क्रोएशिया और उत्तर मैसेडोनिया के साथ घनिष्ठ और मैत्रीपूर्ण संबंध हैं। उत्तर मैसेडोनिया जनवरी 2023 में भारत द्वारा आयोजित वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन का हिस्सा था। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज राजधानी दिल्ली में पार्टी के सभी मोर्चों के साथ बैठक करेंगे। दिन भर चलने वाली ये महत्वपूर्ण बैठक सुबह करीब 9 बजे भाजपा कार्यालय में शुरू होगी। बैठक में सभी मोर्चों के अध्यक्ष अपनी आगामी योजनाएं पेश करेंगे। बैठक में बीजेपी के बीएल संतोष भी मौजूद रहेंगे। कई राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों और 2024 के आम चुनाव के मद्देनजर ये बैठक काफी अहम मानी जा रही है। और देश के चार राज्यों में इस साल के अंत तक विधानसभा के चुनाव होने हैं। इसे लेकर बीजेपी ने चुनावी राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और telangana में नए प्रभारियों और सह प्रभारियों की नियुक्ति की है। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी को राजस्थान का चुनाव प्रभारी बनाया गया है, जबकि नितिन पटेल और कुलदीप बिश्नोई को राजस्थान में सह प्रभारी बनाया गया है। वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ओम माथुर को छत्तीसगढ़ का चुनाव प्रभारी नियुक्त किया गया है, जबकि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया सह चुनाव प्रभारी बनाए गए हैं। इसके अलावा केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव को मध्य प्रदेश का चुनाव प्रभारी नियुक्त किया गया है। मध्य प्रदेश में केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव सह चुनाव प्रभारी बनाए गए हैं। वहीं प्रकाश जावड़ेकर telangana के चुनाव प्रभारी नियुक्त हुए हैं। केंद्रीय महासचिव सुनील बंसल को telangana के लिए सह चुनाव प्रभारी की जिम्मेदारी दी गई है। प्रवर्तन निदेशालय ने आम आदमी पार्टी के नेता और दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, उनकी पत्नी और अन्य की बावन करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति कुर्क की है।
ईडी के मुताबिक इस बावन करोड़ की चल और अचल संपत्ति में सात करोड़ उनतीस लाख रुपए की दो प्रॉपर्टी मनीष सिसोदिया, उनकी पत्नी सीमा सिसोदिया, साथ ही राजेश जोशी और गौतम मल्होत्रा की जमीन और फ्लैट शामिल हैं। इस कुर्की में चवालीस करोड़ उनतीस लाख रुपए का कैश और चल संपत्ति है। इसमें से ग्यारह लाख उनचास हजार रुपए मनीष सिसोदिया और सोलह करोड़ पैंतालीस लाख रुपए वृंदको सेल्स प्राइवेट लिमिटेड और अन्य के हैं। ईडी ने आबकारी नीति में मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में अभी तक तेरह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गौरतलब है कि सिसोदिया को ईडी और सीबीआई ने दिल्ली आबकारी नीति मामले में गिरफ्तार किया था। मौसम विभाग ने कहा है कि मानसून के दौरान कुल बारिश में सात फीसद की कमी रही है। विभाग ने पहली जून से पांच जुलाई तक कुल वर्षा के विश्लेषण में कहा है कि पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत में सत्रह फीसद और दक्षिण भाग में बत्तीस फीसद कम बारिश हुई है। हालांकि इस दौरान देश के उत्तर पश्चिम भाग में बारिश में सैंतीस फीसद की उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है। वहीं दिल्ली और आसपास के इलाकों में आज अहले सुबह मौसम ने करवट ली। तड़के हुई बारिश से लोगों को गर्मी और उमस से कुछ राहत मिली। दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद समेत कई इलाकों में सुबह से बारिश हुई। आसमान में घने बादल छाए हुए हैं। सुबह सुबह ही बारिश होने के कारण कई इलाकों में सड़कों पर जलभराव भी देखने को मिला। कनाडा ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारतीय बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु के जीत का सिलसिला जारी है। सिंधु ने क्वार्टर फाइनल मुकाबले में चीन की गाओ फैंजी को 21-13, 21-7 के सीधे गेम में शिकस्त देकर सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की की, जहां आज रात उनका सामना जापान की अकाने यामागुची के खिलाफ होगा। वहीं पुरुष एकल वर्ग के क्वार्टर फाइनल में लक्ष्य सेन भी अपना मुकाबला जीतने में सफल रहे। लक्ष्य ने क्वार्टर फाइनल में बेल्जियम के जूलियन कैरेगी को 21-8, 17-21, 21-10 से शिकस्त दी। लक्ष्य अब सेमीफाइनल में जापान के केंटा निशिमोटा के साथ आज रात भिड़ेंगे। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच एशेज सीरीज का तीसरा मुकाबला हेडिंग्ले में खेला जा रहा है। शुक्रवार को मैच के तीसरे दिन खेल समाप्त होने तक ऑस्ट्रेलिया ने दूसरी पारी में चार विकेट पर 116 रन बना लिए हैं। इस तरह ऑस्ट्रेलिया की कुल बढ़त 142 रन की हो गई है। ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत दूसरी पारी में खराब रही। ओपनर डेविड वार्नर फिर से इस सीरीज में फेल हो गए। उन्हें स्टुअर्ट ब्रॉड ने जैक क्रॉली के हाथों कैच कराया। वार्नर ने पांच गेंद पर एक रन बनाए। वो टेस्ट क्रिकेट में सत्रहवीं बार स्टुअर्ट ब्रॉड की गेंद पर आउट हुए। मार्नस लाबुशन सतहत्तर गेंद पर तैंतीस रन बनाकर मोइन अली का शिकार बने। इससे पहले इंग्लैंड की टीम पहली पारी में अपने पहले दिन के स्कोर तीन विकेट पर अड़सठ रन से आगे खेलना के लिए उतरी। वो दो सौ सैंतीस रन पर सिमट गई। इंग्लैंड की ओर से कप्तान बेन स्टोक्स ने शानदार अस्सी रन की पारी खेली। तो इसके साथ इस विशेष बुलेटिन में बस इतना ही। हमें दीजिए अनुमति। नमस्कार।